निबंद लेखन आओ बच्चों, इस पाठे में हम निबंद लेखन के बारे में पढ़ें अच्छे तरह बंदे हुए लेखन को निबंद कहते हैं बच्चों, जब कोई विशय कल्पना या निजी अनुभव के आधार पर लिखा जाता है तो वह निबंद कहलाता है बच्चों, अच्छा निबंद लिखने के कुछ नियम होते हैं आईए उनको देखें निबंद लिखने से पहले उसके विशय को अच्छी तरह सोच लें दो, विशय के अनुरूप अपनी भाशा और शैली का उपियोग करें तीन निबंद को तीन भागों में बाटिए पहले भाग में निबंद के विशय का परिचे दीजिए मध्यम भाग में विशय को विस्तार से लिखें और अन्तिम भाग में विशय का समापन कीजिए चार बच्चों निबंद लिखते समय हर नई बात के लिए नया अनुच्छेद लिखिए पांच जरूरत पढ़ने पर मुहावरों या कविताओं का प्रयोग करें झाल